दोस्तों क्या आपको पता है कि दुनिया में तोतों की कितनी प्रचातियां पाये जाती हैं? क्या आप जानते हैं कि दुनिया में सबसे खुबसूरत तोता कौन सा है? अगर नहीं तो दोस्तों आज ही इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं दोस्तों ये वीडियो पेहती साथ इंट्रस्टिंग होने वाली है इसलिए इस वीडियो को बिना स्किप के अलास तक जरूर देखिएगा तो चलिए इस अमेजिंग वीडियो को शुरू करते हैं लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें दोस्तों तोतों की सबसे बड़ी प्रजातियों में से एक है कोकाटू जो की आस्ट्रेलिया न्यूगिनी और इंडोनेशिया में पाया जाते हैं इनके लंबाई 17 से 25 इंच के बीच में होती है और अगर बात इनके अपिरियंस की की जाए तो ये सफेद कलर के होते हैं जिन इनमें इनके आँखों के कलर का ही डिफरेंस होता है इनमें फीमेल की आँखों का कलर रेड ब्राउन और मेल की आँखों का कलर डार्क ब्राउन होता है आपको बता दें कि तोते की ये बेहदी जादा आनों की प्रचाती लगबग 70 सालों तक जीवित रह सकती है इसके अला कि ये मीरियम साइज की प्रजाती साउथ अमेरिका से बिलॉंग करती है जिसका कलर कार रिर्क्पिन परपल रॉट होता है और इन tirar परपल और ब्लू होता है और इनके पंगों पर ब्रॉंज पैच्च पाए जाते हैं. इसके अलावा इसके पंगों पर वाइलेट कलर भी पाय इनकी खास्यत होती है कि ये काफी जादा इंटेलिचेंट होते हैं और अगर इन्हें प्रॉपर ट्रेनिंग दी जाया तो ये किसी की भी मिमिक रीक कर सकते हैं और इसी वजह से लोग इन्हें अपने घरों में पालना काफी पसंद करते हैं इनका ब्रीडिंग सीजन मार्ट से जून तक होता है और एक फीमेल ब्रॉण्ज विंग पैरिट तीन से चार अंडे एक बार में देती है नेक्स्ट इस डस्की लॉरी दोस्तो तोते की प्रचाती काफी जादा प्लेफुल और अक्टिव होती है जिसकी वजह से ये घरों में पाले जाने वाले दुनिया के सब से पॉपुलर पैरिट्स हैं एक समझदार डस्की लॉरी किसी भी इनसान के बात करने के तरीके की आराम से नकल कर सकता है इनको खिलोनों से खेलना भी काफी पसंद होता है और नए नए लोगों से मिलने में भी ये पक्षी काफी जादा दिलचस्पी रखते हैं ये डस्की बाडी बिलकुल ग्रे कलर की होती है ये पक्षी फ्रूट्स और सीट्स खाना पसंद करते हैं नेक्स्ट इस ब्लू एन यलो मकाव दोस्तों तोते की ये प्रचाती काफी बड़ी और खुबसूरत होती है जो कि साउथ अमेरिका से बिलॉंग करती है इनकी बाडी का बाहरी हिस्सा ब्लू और अंदर का हिस्सा यलो होता है और इसी वज़ा से इन्हें ब्लू और यलो मकाव का नाम दिया गया है साथ ही इनके सर का छोटा सा हिस्सा हरा होता है आँकों के आसपास का हिस्सा सफेद होता है और चोच काले कलर की होती है कुल मिलाकर ये तोता काफी ज़ इन्हें लोगों के साथ इंटरक्ट करना और उनसे नई नई चीजे सीखना खूब आता है और खास बात तो ये है कि ये नई नई शरारतों को काफी जल्दी सीख जाते हैं ये घर में बच्चों से कम नहीं होते ये घर में हर वक्त शरारत करते रहते हैं और सबके मन को भी प्लांग करते हैं और इनका कलर ग्रे होता है वैसे तो इस प्रजाती के मेल्स और फीमेल्स एक जैसे ही दिखाई देते हैं लेकिन मेल के पूँच के एंड में लाल कलर भी मौजूद होता है जबकि फीमेल के लाल पंको पर सिल्वर धब्बे होते हैं आपको बता दे कि यह त तोते किसी भी चीज़ की आवाज को कापी कर सकते हैं फिर चाहे वो आवाज सीटी बचानी की हो वहिकल्स की हो या फिर अलार्म की हो इतना ही नहीं ये और भी कई सारी चीज़ों की आवाज को कापी कर सकते हैं इस तोते के माले को हर वक्त ये ध्यान रखना सरूरी है कि ये तोता क्या सुन रहा है क्योंकि ये तोता उसे सुनते ही सीख जाएगा तो दोस्तों ये थे कुछ बेहदी जादा खुबसूरत और अनोखेत होते आपको ये वीडियो कैसे लगी हमें कॉमेंट करके जरूर बताईएगा साथे साथ वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक करें जादे से जादे शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें